लाइनें देखना कि राहे मंजिल में चलते हुए।
जी हाँ दोस्तों, तो आज के इस video में हम सीखने वाले हैं कि इस तरह का shayari video फुल स्क्रीन में किस तरह से बनाया जाता है और उसे किस तरह से एडिट किया जाता है। तो दोस्तों video को बिना स्किप किए देखना और दोस्तों video को पूरा देखना। तो दोस्तों चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो हे गाइस, फाइनली हम लोग आ चुके हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। और दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन पर आने के बाद सिंपली हमें करना क्या है, काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लोगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। उसके बाद दोस्तों क्रिएट न्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सोलह पॉइंट नाइन दोस्तों सिलेक्ट करना है और दोस्तों नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ, इसका दोस्तों लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लेना। तो दोस्तों यहाँ से मैं ले लेता हूँ और दोस्तों इस पर क्लिक करना है और दोस्तों सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको कुछ इस तरीके से जूम कर देना है। जूम करने के बाद दोस्तों सिंपली इस पर निशान लगा देना है ताकि दोस्तों आगे पीछे ना हो। उसके बाद दोस्तों इस पर बैकग्राउंड पे क्लिक करना है और दोस्तों इस तरीके से इसको भी बड़ा कर देना है। तो दोस्तों यहाँ तक मैंने बड़ा कर दिया। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, लेयर पे क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं पिक्चर्स में जाता हूँ और दोस्तों जो भी TRD का बैकग्राउंड है उसे दोस्तों मैं ले लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे को बैकग्राउंड मिल गया। उसके बाद दोस्तों इसको भी इस तरीके से कुछ बड़ा करना है और दोस्तों नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों क्रॉपिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसको अनेबल कर देना है और दोस्तों यहाँ पर शेप्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से गोले कलर का शेप ले लेना है, उसको भी इसको भी राइट कर देना है। उसके बाद दोस्तों फिर से क्लिक करना है और दोस्तों क्रॉपिंग में जाना है और दोस्तों इसको इस तरीके से कुछ क्रॉप कर देना है ताकि दोस्तों हमारा खाली TRD दिखे, काला वाला ना दिखे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा TRD बैकग्राउंड क्रॉप हो चुका है। उसके बाद दोस्तों इस पर क्लिक करना है और इसको भी कुछ इस तरीके से बड़ा कर देना है। तो दोस्तों यहाँ तक मैंने बड़ा कर दिया। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, सिंपली दोस्तों बैकग्राउंड पे क्लिक करना है और इसको अपने हिसाब से शेप सेट कर लेना है। जितना भी बड़ा आपको रखना है, जितना भी छोटा रखना है, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। तो दोस्तों मैं इतना छोटा रखता हूँ और इस तरीके से लगा देता हूँ। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, फिर से दोस्तों लेयर पे क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से मैं एक और आर्ट बॉक्स ले लेता हूँ जो कि दोस्तों उसमें हमेशा लगा रहता है। तो दोस्तों यहाँ से मैं ले लिया और इसको कुछ इस तरीके से लगा दिया। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा आर्ट बॉक्स भी लग गया। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, फिर से दोस्तों लेयर पे क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के बाद दोस्तों आपने जिस भी video को रिकॉर्ड किया है उसे दोस्तों यहाँ से ले लेना है। तो दोस्तों मैं इसे यहाँ से ले लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने video को भी ले लिया। उसके बाद दोस्तों सिंपली क्या करना है, video पे क्लिक करना है और दोस्तों नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों क्रॉपिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है और जिस भी पार्ट को हमें नहीं चाहिए उसे दोस्तों इस तरीके से क्रॉप कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं फटाफट क्रॉप कर लेता हूँ, फिर आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा video क्रॉप हो चुका है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से घुमाना है और दोस्तों आपको जितना भी बड़ा रखना है आप अपने video के हिसाब से रख सकते हो। तो दोस्तों मैं इस तरीके से थोड़ा मोड़ा बड़ा रख लेता हूँ।
उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, वीडियो पे दोस्तों क्लिक करना है और दोस्तों नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद क्रोमा के का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है और दोस्तों इसको भी अनेबल कर देना है। तो दोस्तों जो हमारा पीछे का बैकग्राउंड था वो दोस्तों हट जाएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली इस पर क्लिक करना है और दोस्तों एक हरे कलर का बैकग्राउंड ले लेना है। उसके बाद दोस्तों इस तरीके से अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से कर लिया, इसी तरीके से आप भी कर लेना। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा वीडियो भी सेट हो चुका है। उसके दोस्तों सिंपली करना क्या है, लेयर पे क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने मीडिया में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से इस तरीके का एक PNG ले लेना है अपने नाम का। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने ले लिया, उसको दोस्तों कुछ इस तरीके से लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में करना क्या है, फिर से दोस्तों लेयर पे क्लिक करना है और दोस्तों मीडिया में जाना है। मीडिया में जाने के दोस्तों यहाँ से एक माइक ले लेना है। तो दोस्तों यहाँ से एक माइक ले लेता हूँ और इस तरीके से इसको भी कुछ छोटा करके यहाँ पर लगा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने माइक भी लगा दिया। उसके बाद दोस्तों माइक को भी कुछ इस तरीके से थोड़ा मोड़ा छोटा बड़ा कर लेना है। तो दोस्तों यहाँ तक मेरा माइक भी आ गया। उसके बाद दोस्तों ये जो आर्ट बॉक्स है इसको भी इस तरीके से कुछ कर देना है। तो दोस्तों मैंने सारे चीज़ को बड़ा कर दिया। अब दोस्तों हमारा जो वीडियो है वो दोस्तों पूरी तरह से रेडी हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको सॉन्ग लगाना है तो यहाँ से आप कोई भी सॉन्ग लेकर लगा सकते हो। तो दोस्तों मेरे पास है नहीं तो इसलिए मैं यहाँ से सॉन्ग ले लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सॉन्ग को भी लगा लिया है। अब दोस्तों हम वीडियो को थोड़ा चालू करके देख लेते हैं।
उसे भूलने की कोशिश में ये कैसा परिणाम निकलता है। अजी उसको भूलने की कोशिश में ये कैसा परिणाम निकलता है। सब कुछ करके देख लिया, फिर भी मुंह से उसी का नाम निकलता है।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने वीडियो को एडिट करके दिखा दिया सेम टू सेम TRD जैसा। तो दोस्तों इसी तरीके से आप भी अपने वीडियो को एडिट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों क्लिक करना है और दोस्तों 720 लेके सेव कर दोगे तो दोस्तों आपका वीडियो सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह का shayari video किस तरह से बनाया जाता है और दोस्तों उसे किस तरह से एडिट किया जाता है।